Shiv Kumar VermaTraders channel पर आप सभी दर्शकों का स्वागत है। चाहें तो चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Please consult your financial advisor before investing in trading. Channel का फाइव एफ रूल ध्यान रखिए, आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा। अगर आप अपने निवेश करना चाहते हैं पेनी स्टॉक में, तो आपको यह बात ध्यान रखनी है कि एक स्टॉक नहीं, कम से कम पाँच अलग-अलग स्टॉक सेलेक्ट कीजिएगा पेनी स्टॉक के लिए। और इसके बाद में अगर हम बात करें तो आपको यह भी ध्यान रखना है कि अगर एक ही स्टॉक खरीदा है तो मैक्सिमम एक स्टॉक में आपको पांच परसेंट से ज्यादा निवेश करने की जरूरत नहीं है। तो ये पांच परसेंट का निवेश जो है ये आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाएगा, वरना आपको दिक्कत होगी। अगर आपने पांच परसेंट से ज्यादा निवेश किया तो ये आपके लिए एक चैलेंजिंग पोजीशन बन सकती है यहां पर। तो हमारे हिसाब से इसको आपको ध्यान रखना है कि स्टॉक में अगर कोई भी पोजीशन लेंगे तो इसमें आपको सबसे पहले अपने पोर्टफोलियो का मैक्सिमम पांच परसेंट तक नियम रखिए। अगर हम बात करें हमारे पेड मेंबर बनकर आप हमारी सारी ट्रेड को कॉपी कर सकते हैं महज टू नाइंटी नाइन के पर मंथ पैकेज पर। बात करेंगे यहां पर जो Reliance Power में अब सेलिंग चल रही है, एफ आई आई ने यहां पर सेलिंग शुरू कर दी है। ये एक चैलेंजिंग पोजीशन बन सकती है स्टॉक के लिए। यहां पर Reliance Power अभी नीचे और गिरेगा, शायद साढ़े पंद्रह रुपए तक ये जा सकता है। वहां उसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लग रहा है अभी के सेटअप के बेसिस पर। वहां पर चाहे तो इसको फर्दर अपने पोर्टफोलियो में और ऐड कर सकते हैं, अभी तक नहीं लिया है तो वो सबसे अच्छी एंट्री पॉइंट होगी स्टॉक के लिए। इन्होंने मुंबई इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट में आपको पता ही होगा एक केस फाइल किया है अंबानी जी के अगेंस्ट और उसमें तेरह हजार चार सौ करोड़ रुपए का क्लेम की बात की है। अब ये छोटा अमाउंट नहीं है, इस बात को समझिए, काफी बड़े लेवल का अमाउंट है जो इनको हेल्प करेगा यहां से ऊपर ले जाने के लिए। Reliance infrastructure and Reliance power दोनों ने मिलकर यहां पर अदानी ट्रांसमिशन कंपनी के खिलाफ एक मुकदमा दायर किया है इस कोर्ट में, जिसमें इन्होंने कहा है कि ये इनको पुराना ड्यू जो है तेरह हजार चार सौ का देना पड़ेगा। और अदानी ग्रुप का ऑफिशियल रिस्पॉन्स है, this is afterthought and based on untenable positions available in the market position. What it means to us, share थोड़ा पॉजिटिव रहेगा अगर स्टॉक में ये एक पॉजिटिव खबर तरह से आए और Reliance Power का थोड़ा सा रुख मजबूत बनेगा इसके चलते हुए। तो पर उन्होंने कहा है due diligence is not being ruled out, Adani group will do the due diligence and respond back to the court. अब ये मामला कोर्ट में चलेगा तो कम से कम छह महीने का आपको ये ध्यान रखिए, छह महीने से कम में ये कोर्स का मामला रफा दफा नहीं होगा unless until they do out of the court settlement there.
हमारे हिसाब से ये एक पॉजिटिव खबर है जो इस स्टॉक को मोमेंटम तेजी से ऊपर बढ़ा सकती है अगर स्टॉक में पॉजिटिव मोमेंटम आके ऊपर रहा। जो बहुत ज्यादा फंड की जरूरत थी वो सारा का सारा फंड इनको यहां पर अब मिल जाएगा। अगर ये केस जीत जाते हैं, इसको बाय कर सकते हैं करंट लेवल पर नहीं। क्या होंगे खरीदने के लेवल, स्टैगर्ड मैनर में करना है तीन लेवल के लिए। आइए जरा चलकर टेक्निकल व्यू देखते हैं। तो मार्केट ने सोलह रुपए अस्सी पैसे के आसपास ये कल बंद हुआ है। कल बंद होते होते करीब ढाई परसेंट के आसपास स्टॉक नीचे गिरा है। मूविंग एवरेज के यहां से क्रॉसओवर किया था और मूविंग एवरेज का पंद्रह रुपए पचास पैसे के आसपास इसका सपोर्ट रहेगा। फिफ्टी डे मूविंग एवरेज जो उसका देखा जाए। गिरते हुए कैंडलस्टिक पर वॉल्यूम कम है, बट यहां पर आप चाहें तो इसको फर्दर ऐड कर सकते हैं करंट मार्केट प्राइस से, जो कि सोलह रुपए नब्बे पैसे के आसपास है। पंद्रह रुपए पचास पैसे के बीच में ट्रायंगल पैटर्न इंप्लीमेंट कीजिए और यहां पर ताकि आपका एवरेज जो है वो काफी बेटर बन जाए। और हमारी उम्मीद है कि यहां से बुलिंजर बैंड थोड़ा सेटल होगा और फिर ये अपनी अपवर्ड जर्नी फिर से शुरुआत करेगा ऊपर जाने के लिए। इंटरेस्टिंगली सुपर ट्रेंड ने यहां पर फ्राइडे के दिन इसको सेल सिग्नल जनरेट कर दिया है। आरएसआई 46 जो कि एक न्यूट्रल जोन माना जाएगा। और अगर हम मैकडी की बात करें तो मैकडी ने पिछले सात आठ दिनों से यहां पर सेल सिग्नल जनरेट किया हुआ है, जब इसका भाव करीब बीस रुपए के आसपास था। तो इन सारे पैरामीटर के बेसिस पर आपको थोड़ा सा कैश भी रखना चाहिए, क्योंकि अगर एफआई की सेलिंग तेजी से बढ़ती है तो ये एक चैलेंजिंग पोजीशन बन सकती है स्टॉक के लिए। अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मेल ड्रॉप।